विंटर सीज़न शुरू हो गया है और मार्केट में आ गई है ढेर सारी सब्ज़ियाँ, गोभी, गाजर, मूली, जिसका अचार मन करे उसका बनाए फटाफट से। तो फ्रेंड्स, हमारे तो मुँह में पानी आ जाता है जब मोटी मोटी मिर्ची दिखाई देती है। Hello friends, welcome back to my YouTube channel Kushagra mom's world. तो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और आज फिर लेकर आई हूं आपके लिए टेस्टी टेस्टी मोटे वाली मिर्ची का अचार। फ्रेंड्स, पहले ही बोल देती हूँ कि मेरी वॉइस को करना इग्नोर, क्योंकि मुझे बहुत कोल्ड हुआ है, इस वजह से मेरी आवाज़ ऐसी हो रही है। तो फ्रेंड्स, बनाते हैं टेस्टी सा अचार, बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की टेस्टी सी मोटे मोटी हरी मिर्ची के अचार की रेसिपी। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो please like, share and subscribe करना मत भूलना और एक प्यारा सा कमेंट भी। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की रेसिपी। चलिए मसाला तैयार कर लेते हैं सबसे पहले अचार का। यहाँ पर मैंने भारी तले का पैन चढ़ा लिया है गैस पर, गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है और इसमें ऐड कर रही हूँ मैं एक बड़ा चम्मच धनिया, वन टेबल स्पून कोरिएंडर सीड्स, एक बड़ा चम्मच पीली सरसों, one tablespoon yellow mustard seeds, one tablespoon black mustard seeds, काली सरसों एक बड़ा चम्मच। और यहीं पर मैं ऐड कर रही हूँ दस से पंद्रह काली मिर्च। एक मिनट तक इसको चलाएंगे, उसके बाद कुछ और मसाले ऐड करते हैं। इन सभी मसालों को आप धूप में भी रख सकते हो और नहीं तो इस तरीके से रोस्ट कर सकते हो। इनके अंदर जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर होता है ना, वो भी ख़त्म हो जाता है। अब हम इसमें एक मिनट के बाद ऐड कर रहे हैं एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच मेथी दाना और एक चम्मच अजवाइन भी हम यहीं पर ऐड कर लेंगे और इनको खुशबू आने तक भून लेंगे। मसालों को जलाना बिल्कुल नहीं है, हल्की सी खुशबू आने पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मसालों को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए खुशबू आनी शुरू हो गई है। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर रही हूँ। तो मसालों को ट्रांसफ़र कर दिया है मैंने इस प्लेट में और थोड़ा सा मसाला मैं एक कटोरी में साबुत ही निकाल लूँगी। तो थोड़ा सा साबुत मसाला भी ऐड करते हैं ना तो अचार बहुत टेस्टी लगता है। और इसको रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। अब गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है, लेकिन पैन गरम है। इसी पैन में मैंने एक चम्मच कलौंजी रोस्ट कर ली है हल्की सी बस। अब मैंने लिया है यहाँ पर मिक्सी का जार और ये मसाला ठंडा हो गया था। पूरी तरह ठंडा होने के बाद आप इसको दरदरा सा पीस लें। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। देखिए यहाँ पर हरी मिर्ची है मोटे वाली अचार वाली, ये मैंने धोकर सुखा ली थी, मतलब अंदर कमरे में ही सूती कपड़े पर धोकर डाल दी थी और पंखे की हवा में डाल दी थी रात को। अब इनके ऊपर बिल्कुल भी पानी नहीं है, मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है इनके ऊपर।
तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक बड़ा सा बाउल, इसमें मैं डाल रही हूँ टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल, कच्ची घानी का तेल। तेल को गर्म बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव का काम करता है। तो इसमें ऐड कर रही हूँ मैं one table spoon black salt, काला नमक और एक चम्मच सफ़ेद नमक यानी कि सी सॉल्ट। एक चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। क्योंकि ये मोटी जो मिर्च होती है अचार वाली, तीखी नहीं होती है, तो थोड़ा सा तीखा करने के लिए मैंने यहाँ पर लाल मिर्च ऐड किया है। तो यहाँ पर जो मैंने रोस्टेड साबुत मसाला रखा था वो मैंने ऐड कर दिया है और एक चम्मच कलौंजी। कलौंजी को भुना नहीं जाता है ना, तो वो वाली कलौंजी ऐड की है। और ये जो मसाला हमने दरदरा पीसा था मिक्सी में वो भी ऐड कर लिया है। अच्छे से कर लेते हैं मिक्स, क्योंकि अगर कलौंजी को भून लिया जाए और पीस लिया जाए तो कड़वा टेस्ट आता है, इसलिए इसको पीसा भी नहीं जाता, साबुत ही डाली जाती है। यहीं पर फ्रेंड्स मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, मैं भूल गई थी, और इसको भी डालकर अच्छे से मसाले को कर लिया है मिक्स। एक table spoon, one table spoon डालेंगे हम यहाँ पर वाइट विनेगर। इससे अचार कभी भी ख़राब नहीं होता, प्रिजर्वेटिव का ही काम करता है। तो ये आप अचार में ज़रूर डालें और कर लीजिए मसाले को मिक्स। इससे अचार का टेस्ट भी बढ़ जाता है और अचार कभी ख़राब भी नहीं होता है। बस अब हम एक एक मिर्च उठाएँगे और फटाफट से चीरा लगाएँगे। आप इनमें सब में चीरा लगाकर भी एक बार में रख सकते हो। तो मैं चीरा लगा रही हूँ सभी मिर्चों में, और अंदर के बीज आप निकाल कर या तो मसाले में ही मिला लीजिए, लेकिन मैं अंदर ही रहने देती हूँ, तभी भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं बीज नहीं निकालूंगी, ऐसे ही इनको फिल करूँगी। तो इस तरीके से मैं इन सब में चीरा लगा लिया है मैंने। और यहाँ पर देखिए इस डब्बे में मैंने थोड़ा सा डाला है सरसों का तेल, एक चम्मच, और इसको कोट कर रही हूँ अच्छे से, क्योंकि हम इसी में मिर्च भर भर के रखते जाएंगे। इस तरह से सारा तैयार किया हुआ मसाला हम मिर्च में अच्छे से भरते जाएंगे दबा दबा कर। इसी जो अचार का मसाला है ना, इसी से ये मिर्च बहुत टेस्टी लगती है। और इस तरह से मस्टर्ड ऑयल के ऊपर हम रखते जाएंगे। इससे क्या है ना, प्रिजर्वेटिव का काम करता है मस्टर्ड ऑयल भी, और इससे ये ख़राब कभी नहीं होती है। तो अभी मैं इसी डब्बे में रखती जाऊंगी, उसके बाद दूसरे डब्बे में मैं इसको ट्रांसफ़र कर दूंगी। दो दिन बाद ही ये फ्रेंड्स ये मिर्च खाने के लायक हो जाती है, हम खाना शुरू कर देते हैं। तो बहुत ही टेस्टी बनता है ये वाला अचार। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना इस तरीके से, बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये अचार कैसा लगा, और आप हमेशा ऐसे ही अचार बनाना पसंद करोगे अगर एक बार इस तरीके से बना लोगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी मिर्चों में ये अचार भर दिया है। तो मेरा तो mirch ka achar हो गया है तैयार। अब लिया है मैंने यहाँ पर एक कंटेनर, कंटेनर में मस्टर्ड ऑयल डाला है फिर से, और कोट कर रही हूँ चारों तरफ से। ये बहुत ही अच्छी टिप है अचार ख़राब ना होने की।
फ्रेंड्स, एक बार मेरे तरीके से आप ये achar बनाकर ज़रूर देखना, आपके घर में भी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। मेरे घर में तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और जो भी खाता है बस इसकी रेसिपी पूछता है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए टेस्टी सा achar, अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाइए। वीडियो अच्छी लगी है तो फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। लाइक ना किया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। Bell icon को प्रेस करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाया करे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी सी किसी और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए till then take care, bye, thanks for watching.